Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो आप सभी लोग इस वीडियो को इसलिए देख रहे हो ताकि आपको जानना है कि Traders एक करोड़ रुपए एक दिन में किस तरह से बना सकते हैं। तो बहुत लोग इस वीडियो को इस, इसीलिए खोले होंगे क्योंकि उनको ये PROFIT का जो नंबर है ये जानना है, उनको इसके पीछे का सीक्रेट जानना है कि एक करोड़ रुपए कोई कैसे बना सकता है एक दिन में। इसीलिए जब भी कोई PROFIT पोस्ट करता है अपना एक करोड़ रुपए का, तो सभी लोग उसके वीडियो पर जाते हैं, उन वीडियोस को ज़्यादा व्यूज़ होते हैं, और जब कोई कुछ सिखाना चाहता है तो उसके वीडियोस पे कम व्यू होते हैं। ठीक है, अभी मैं यहाँ पे लेक्चर देने नहीं आया हूँ, आपको मैं सीक्रेट बताता हूँ कि वो लोग एक करोड़ रुपए किस तरह से बनाते हैं और आप एक करोड़ रुपए क्यों नहीं बना सकते। सच बात अगर मैं बोलूँगा तो मैं सबसे पहले तो आपको वो सीक्रेट बता दूँगा, लेकिन उसके बाद मैं आपको कुछ सच बातें भी बोलूँगा। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि कोई इंसान अगर एक करोड़ रुपए कमा रहा है तो उसके पीछे उसका मिनिमम दस करोड़ का capital यूज़ हो रहा होता है। ये बेसिक पॉइंट को सभी लोग इग्नोर करते हैं कि capital उसका क्या है, और सभी लोगों को बस एक करोड़ पर फोकस करना है और वो उनकी ट्रेनिंग हो गया, सर्विसेज हो गया, ये ले लेंगे इस होप में कि वो लोग भी एक करोड़ रुपए बना पाएँगे। लेकिन आप दस हज़ार बीस हज़ार के capital से वन सी आर नहीं बना सकते, वो सिर्फ वही लोग बना सकते हैं जिनका capital मिनिमम पाँच से दस करोड़ होता है, तब कहीं जाके वो लोग इस पे टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट वो भी ऑप्शन बाइंग या सेलिंग करके या ऑप्शंस trading करके ही बना सकते हैं। तो इसके पीछे अब मैं आपको एक रीज़न बताता हूँ कि आप और मैं इसको किस तरह से बना सकते हैं और हम लोग उन लोगों से बेटर ट्रेडर है, ये मैं आपको बताता हूँ। ओके, तो जब भी कोई एक बिगिनर होता है तो वो प्रॉपरली सिस्टमेटिकली फॉलो करता है अपने risk reward को। ब्रेकआउट लेने के बाद वो टारगेट तक रुकता है, अगर वो मन से सीखना चाहता है और एक डिसिप्लिन ट्रेडर है तो जब भी उसको कोई ब्रेकआउट दिखेगा तब वो लेने के बाद ट्रेड होल्ड करेगा और इतना मतलब मैक्सिमम कैप्चर करने की कोशिश करेगा। यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाएगा, ये अगर ब्रेकआउट है तो इतना कैप्चर करेगा। उसका capital क्या है, टेन थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड, और इस पर वो बनाएगा हज़ार रुपये, बारह सौ रुपये। तो इसने कितना कैप्चर किया, इसने कैप्चर किया है टेन ट्वेंटी थाउजेंड, टेन थाउजेंड अगर हम पकड़ते हैं तो हज़ार रुपये अगर बनाए तो टेन परसेंट, जो कि फैबुलस रिटर्न्स है एक ट्रेड के ऊपर, अगर वो हज़ार रुपये कमाता है इतना कैप्चर करके, है ना। लेकिन उसकी वीडियो कोई देखेगा नहीं, उसकी उसको कोई बेटर ट्रेडर नहीं मानेगा, क्योंकि उस, उसका PROFIT है सिर्फ हज़ार रुपये, लेकिन उसने कितने कम capital में ये टेन परसेंट का रिटर्न जनरेट किया है, वो भी एक ट्रेड में, इसको लोग इग्नोर करते हैं। और वहीं पे अगर किसी ने 1 करोड़ रुपए PROFIT किया है, वो भी सिर्फ इतना सा कैप्चर करके, क्योंकि उसके पास क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है। ये देखिए, इतनी क्वांटिटी वो लेता है, लाख पाँच लाख क्वांटिटी, दस लाख क्वांटिटी, ये कितना भी इस टाइप की अगर बाइंग करोगे तो एक दो रुपए के मूवमेंट में ही इसका डबल, आपको क्वांटिटी का डबल मिल जाएगा। ये एक सीक्रेट है। बहुत से जो बड़े-बड़े Traders है, ठीक है, वो लोगों को के पास एक्सपीरियंस ज़रूर होता है, लेकिन एक बिगिनर यहीं पर ट्रैप हो जाता है, डीमोटिवेट हो जाता है कि उसका इतना बड़ा PROFIT क्यों नहीं बन रहा और लोग तो बड़े-बड़े PROFIT बना रहे हैं। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि capital बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। कोई भी लाख रुपए लेके 1 करोड़ रुपए नहीं बना सकता, जो सौ हंड्रेड टाइम्स होता है 1 लाख का। तो ये आपको बेसिक पॉइंट समझना पड़ेगा। तो इसके वजह से जो साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स होते हैं ये मैं आपको बताता हूँ। आप trading तो अच्छा करते हो, आप रुकते हो, अच्छा कैप्चर भी करते हो, लेकिन आपके पास क्या होता है ना, PROFIT कम होता है। और इमीडिएटली आप सेम डे पर अगर किसी और का PROFIT देखोगे, उसने अगर 50 लाख 1 CR इस टाइप का PROFIT अगर पोस्ट किया तो आप डीमोटिवेट हो जाएगा। ज़रा ध्यान से उनका अगर ऑर्डर बुक वो बताते हैं तो उनका ऑर्डर बुक आप देख लेना। अगर उन्होंने कोई ऑप्शंस बाइंग की है तो 94 रुपीज़ पर वो 50,000 क्वांटिटी, 1 लाख क्वांटिटी इस तरह से बाय करते हैं। एग्जाम्पल 94 पे अगर किया है, 96 या 97 पर वो लोग स्क्वायर ऑफ भी कर सक कर लेते हैं। मैंने खुद ने कुछ रील्स देखा था, instagram पे पोस्ट देखा था कि 94 रुपीज़ में उसने 20,000 क्वांटिटी बाय की थी और उसने बस 5 रुपीज़ 101 तक उसने बुक भी कर दिया, जो अगर आप risk reward के हिसाब से देखोगे तो जो बहुत ही ख़राब risk reward है। और इतना सा मूवमेंट तो आंख बंद कर कर ऑप्शंस में हो जाता है। अगर वो इतना ही प्रो है तो एटलीस्ट उसको 96 से 110, 15, 120 तक 10 से 20 रुपीज़ मिनिमम उसको कैप्चर करने चाहिए थे। लेकिन उनके पास इतनी बड़ी क्वांटिटी होती है और इतने में ही उसका लाख रुपए का PROFIT हो गया था। तो वो रील्स वगैरह तो पोस्ट करता है, beginners लोग उससे इम्प्रेस भी हो जाएंगे कि ये 1 लाख रुपए एक दिन में बना रहा है, लेकिन क्या उसने सही प्रोसेस से फॉलो किया है? वो एक स्कैल्पिंग टाइप हो गया उसका ट्रेड। लेकिन जब आप एक बिगिनर होते हो, लाइक मैं, मैं मेरे खुद के एग्जांपल से बोलता हूँ, हम लोगों का फोकस होता है बेटर risk reward, क्योंकि अगर आप पेशेंस हो तो आप इस लेवल पे पहुंच जाओगे और आप एक बड़ा ट्रेड कैप्चर करने का सोचोगे। इस टाइप से आप कैप्चर पर ज़्यादा ध्यान देते हो, जबकि वो लोग ह्यूज क्वांटिटी ले लेते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर तो वो लोग एग्जिट भी कर देते हैं। लेकिन एक बिगिनर के पास क्वांटिटी कम होती है, एम टू एम में PROFIT बहुत कम दिख रहा होता है, इसीलिए वो एक मजबूरी में ज़्यादा होल्ड करता है, ये होप्स लेकर कि उसका बड़ा PROFIT हो जाएगा। नो डाउट ये सही प्रोसीजर है, आपको फॉलो करनी चाहिए, लेकिन आपको आपके risk reward को फॉलो करना ही चाहिए। ऐसा मैं ये आपको बिल्कुल नहीं बोल रहा कि आप बड़ी क्वांटिटी ले लीजिए। जो लोग ऐसा करते हैं वो लोग गलत करते हैं, मैं ये आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि इतनी बड़ी पोजीशन लेने के लिए आपको एक्सपीरियंस चाहिए, और अगर लेते भी हो तो साइकोलॉजिकली आपको उसको होल्ड करने की प्रैक्टिस चाहिए, होल्ड करने के लिए पावर चाहिए, आपको अपने माइंड पर कंट्रोल चाहिए। क्योंकि अगर आप छोटी क्वांटिटी लेते हो, 100 या 50 या 100 क्वांटिटी, तब आप अच्छे से risk reward फॉलो करोगे। 5 रुपीज़ का अगर आपका एसएल है तो 10 रुपीज़ का टारगेट आप लेने की कोशिश कर सकते हो। लेकिन जब आप यहाँ पर ह्यूज क्वांटिटी ले लोगे तो आप 5 रुपीज़ तक भी मुश्किल से रुक पाओगे और आप जल्दी ही निकल जाओगे। तो यही जो बड़े-बड़े ट्रेडर्स, मतलब मैं सबकी बात नहीं कर रहा, बहुत अच्छे-अच्छे ट्रेडर्स हैं जो रियलिस्टिक trading करते हैं, लेकिन कुछ जो अभी, मतलब मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूँगा, बट है कुछ लोग जो beginners को इस तरह से ट्रैप कर रहे हैं। आपको उनकी ऑर्डर बुक देखनी चाहिए कि वो लोग कितना कैप्चर कर रहे हैं। अगर 1-2 रुपीज़ या 3-4 रुपीज़ में अगर उनके बड़े-बड़े PROFIT हो रहे हैं तो वो सिर्फ स्कैल्पिंग कर रहे हैं। ये मतलब ये गलत तरीका होता है trading का। वो भी एक स्कैल्पिंग भी एक मेथड है, मैं ये नहीं बोल रहा, लेकिन आपको थोड़ा सोच समझना चाहिए कि अगर आपका एनालिसिस सही है तो आपको होल्ड करना चाहिए, एक अच्छा बड़ा मूव कैप्चर करने का आपको फोकस करना चाहिए, ना कि आप ज़्यादा क्वांटिटी ले लोगे और थोड़ा सा कैप्चर करके निकल जाओगे। इससे आप लॉन्ग टर्म में बेनिफिशियल नहीं रहोगे। एक अगर मूव आपका अपोजिट में चला जाएगा तो पूरा PROFIT जो आपने कमाया है वो चला जा सकता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि ह्यूज क्वांटिटी आप ले लोगे, अगर गलती से थोड़ा सा भी वो रिवर्स हो गया तो आप बाय डिफ़ॉल्ट उसको होल्ड कर पाओगे, होल्ड करना पड़ेगा आपको, क्योंकि स्टॉप लॉस आप लगाओगे नहीं, क्योंकि स्कैल्पिंग के माइंडसेट से आप यहाँ पर आए हो। स्कैल्पर्स जनरली स्टॉप लॉस नहीं लगाते क्योंकि वो 1-2 मिनट के अंदर अपना ट्रेड ख़त्म कर देते हैं, और इसीलिए अगर एक बार भी वो रिवर्स हो गया तो आपका बहुत बड़ा capital वाइप आउट भी हो सकता है। तो जब तक आपको प्रैक्टिस नहीं है, आप सही कर रहे हो, beginners को इसी तरह से करना चाहिए, कम क्वांटिटी लेनी चाहिए, अच्छा risk reward फॉलो करके टारगेट पर अपना PROFIT बुक करना चाहिए। So that's it for today's video guys. मैं क्या कहना चाहता था शायद I hope आप समझ गए होंगे। जो दूसरों के प्रॉफिट्स होते हैं नो डाउट वो लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन उनके पास एक्सपीरियंस है, उनके पास एक बड़ा capital है, तो ये आप उनसे कंपेयर मत कीजिए। आप आपके हमेशा रिटर्न्स को कभी भी परसेंटेज में कैलकुलेट कीजिए। कभी भी आपको लाइफ में अगर trading में आप हो तो आपको आपके परसेंटेज में कैलकुलेट करना चाहिए आपके प्रॉफिट्स। यही एक सही तरह तरीका है और आपको सही बताएगा। अगर आप 1% 2% अगर आप, अ, PROFIT बना रहे हो तो आप एक बहुत ही अच्छे ट्रेडर बन चुके हो। कंसिस्टेंटली अगर आप वन परसेंट टू परसेंट मिनिमम बना रहे हो तो आप लॉन्ग टर्म में बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल होने वाले हो। धीरे धीरे आप आपका capital भी बढ़ा सकते हो और फिर बाद में आपके जो ये रिटर्न्स है ये भी स्लोली ग्रो हो जाएंगे। सो आपको जर, बिल्कुल भी हाइपर होने की ज़रूरत नहीं है। जब कोई बड़ा PROFIT डालता है तो उसके पीछे उसका बड़ा capital होता है, बड़ी क्वांटिटी होती है, तो ये सब चीज़ें होती है। एक्सपीरियंस भी बड़ा होता है तभी वो इतनी बड़ी क्वांटिटी लेता है। आपको बिगनिंग में आके बड़ी क्वांटिटी नहीं लेनी है, आपको बस आपके रूल्स फॉलो करने हैं, risk reward फॉलो करना है, तभी आप लॉन्ग टर्म में उस टाइप का ट्रेडर बन पाओगे जो बड़ी क्वांटिटी भी लेता है और बड़ा कैप्चर भी करता है। ओके, आपको बस बड़ी क्वांटिटी लेके छोटे में एग्जिट नहीं करना है, बड़ी क्वांटिटी लेके आपको पेशेंसली उसको टारगेट तक होल्ड भी करना है with proper risk management and stop loss. So that's it for today's video guys. I hope आप इस वीडियो को पॉजिटिवली लेंगे और beginners के लिए ये मैं कुछ साइकोलॉजिकल वीडियो बनाने वाला था, उसलिए मैंने ये आज वीडियो बनाई है, क्योंकि बहुत से beginners है वो लॉस्ट हो जाते हैं, ये बड़े बड़े profits देख के डीमोटिवेट हो जाते हैं कि उनका क्यों नहीं बन पा रहा है। तो बस यही बेसिक चीज़ें होती है। क्वांटिटी बहुत बड़ी होती है उन profits के पीछे, capital बहुत बड़ा होता है, एक्सपीरियंस बहुत बड़ा होता है। तो ये कुछ चीज़ें थी है। तो that's it for today's video guys. Video अच्छी लगी तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप intraday trading करते हो तो आपके लिए मैंने बहुत ही अच्छी अच्छी स्ट्रैटेजीज बनाई हुई है, तो आप वो ज़रूर देख लेना। ये देखिए इनसाइड कैंडल वाली स्ट्रैटेजी है और ऑप्शन सेलर्स ऑप्शंस बायर्स के लिए भी स्ट्राइक प्राइस किस तरह से चूज़ करना है। यहाँ पे फिर मैंने प्री ओपन मार्केट की स्ट्रैटेजी बनाई हुई है। बहुत सारे इंट्राडे strategies है। ये देखिए फिबोनाची वाली स्ट्रैटेजी है। तो आप डिटेल में मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है सभी कंसेप्ट फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो आप ज़रूर देख लेना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और इस वीडियो को भी लाइक कर देना और आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना जो लोग बड़े-बड़े profits देख के बहुत एक तो मोटिवेट होते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन डीमोटिवेट होते हैं कि उनका क्यों नहीं बन रहा, तो उनके साथ ज़रूर शेयर कर देना। Thank you guys, thank you so much for watching this video.